और इसलिए गुजरात का समाज आज सरकों पे ख़ड़ा है, अंदोलन कर रहा है, अपनी लड़ाई लड़ रहा है। दो तीन उधारन देना चाहता हूँ, सरकार का काम रोजगार देने का होता है, मुकाबला हमारा हिंदुस्तान का, चीन से है, दुनिया के सबसेत बड़े देश है, या रोजगार वहां जाएगा, या फिर रोजगार यहां आएगा, यह देखिए, यह प्रेस के सब लोग करें है, आपके हाथ में कैमरा है, इसके पीछे आप जबा देखिए, क्या इसके पीछे मेड इन चाइना लिकाई या मेड इन गुजराट, यहां भी हम जाते हैं, कुछ भी खरीदते हैं, शर्ट, पैंट, कैमरा, कम्प्यूटर, उसके पीछे लिकाई होता है, मेड इन चाइना, जब आप सेलफी लेते हो, हर बार जब आपो बटन दवाते हो, चीन के किसी युवा को रोजगार मिलता है, हम फोटो लेते हैं, चीन के युवाँ को फाइदा होता है, यह हिंदुस्तान की और गुजराट की सचाई है, मोदी जी मेकिन इंदिया की बात करते हैं, गुजराट में आज, तीस लाख बेरोजगार युवा हैं, तीस लाख, हर रोज हिंदुस्तान में, तीस हजार नई युवा, रोजगार ढूंडने निकलते हैं, मैं बेरोजगारों की बात नहीं कर रहा हूँ, गंटे में तीस हजार नई युवा निकलते हैं रोजगार ढूंडने, उन युवाओं में हर समाज के लोग होते हैं, दलित होते हैं, आदिवासी होते हैं, पातिदार होते हैं, अबीसी होते हैं, हर समाज के लोग होते हैं, और नरेंडर मोदी जी की सरकार, 30,000 में से 24 घंटे में सरफ 450 को रोजगार दे पाती है अलपेश जी आप इनसे कह रहे हो